Hello viewers, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं बात करूँगी ये कैसे पिकल की जिसमें मैं बिल्कुल भी ओयल का यूज नहीं करने वाली हूँ और मैं अपने बिजी शेडिल में इस पिकल का जरूर यूज करती हूँ और मैं जादा हामफुल होते हैं घर के बने हरी पिकल प्रोबायोटिक रीच माँ चेह होते हैं, अपके गट बेक्तिरिया के लिए बहुत अच्छे ऋंचे होते हैं और दादी नानी चेह जबाती हैं हमारी अधिन बनानी के पिकल को हम भूल गये हैं तो उनी की यादे ताजा करते हुए, मैं आप से शेयर करती हूँ, यह आम का हिंग वला चर, जिसमें हम बिलकुल भी ओयल का यूस नहीं करने वाले हैं, और यह बनाने के सिर्फ एक से दो दिन के बाद ही आप इसे खा सकते हैं, और यह बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगता है खाने के टेस्ट को तो बढ़ाता ही है, साथ में ही आपके डाइजेशन को भी बहुत इजी करता है, और जिन लोगों को IBS प्रॉब्लम होती है, irritable ball syndrome उनके लिए बहुत अच्छा है, और समर्स में यह हलके हलके pickles अगर हम यूस करते हैं, तो हमारी health को बिलकुल हाम नहीं हो इस तरीके से instant हजारी बना कर खाएंगे, तो मैं आपको लेकर चलती हूँ किचन में और बनाते हैं यह हींग का आम का अचार, इस पिकल को हम weight loss journey में यूस करने वाले हैं, और यह है हींग वाला आम का अचार, जिसकी डे मैंने raw mango लिये हैं, और यह इनको मैंने अच्छे से दो के पूश लिया है, अब हम इसको कर लेते हैं, फटा फट से पील, और पील करने के बाद हम इसको कट करेंगे, हींग वाला आचार आपके digestive system को बूस्ट करता है, घर का बना हुआ है, खाने का taste enhance करता है, और इस पिकल को हम weight loss journey में मज़े लेके खा सकते हैं, और हमें खान पीसे कट करूँगी इस तरीके से, और ये देखिए हमने पीसे कट कर लिये हैं, और हम इसमें डालेंगे spices, और spices में सबसे पहले डालूँगी में हींग, जो कि इसका main ingredient जो कि आपके digestive system को बूस्ट करेंगी, और इस अचार को खाने से आपको acidity नहीं होगी, और इसमें डाल इसमें इतने ही spices में ये अचार बन जाता है, और इसको करेंगे हम अच्छे से mix, अच्छे से toss, और इसको रख देंगे हम दो दिन के लिए जहां हलकी धूप आती हो, इस तरीके से cover करके, और या फिर आप अपने इस एरिया में थोड़ी सी रोश्णी हों वहां पे भी रख सॉफ्ट भी हो चुका है, और इसको हम बनाने के दो दिन के बाद ही खा सकते हैं, और ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस है, आप ने देखा कि आम का ये हींग वाला आचार कितना टेस्टी देख रहा है, और ये बस दो ही दिन में बन जाता है, उसके बाद आप इसे आराम से रखें फ्रिज में और घर की बने हुए पिकल प्रोबाइटिक रिच तो होते ही है, साथ में आपको पता नहीं होगा कि ये बीट वैल को भी एब्सॉफ करने में हेल्प करते हैं, वाइटमिन डी को भी बूस्ट करते हैं, बहुत सारे वाइटमिन्स और मिनरल आपको यूही मिल जाते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे स्पाइसे होते हैं, जो आपको बहुत साथा फायदा पहुचाते हैं, तो इन पिकल को अवाइट ना करते हुए इन्हें एक चमच जरूर खाएं अपने मेल में, बस पिकल को आपने दादी नानी को कहते सुना होगा, कि पिकल को पिकल की तरह ही खाएं, वो इसलिए कहा जाता था, कि एकसेस अगर आप खाएंगे, तब ही आपको पिकल से एसिडिटी होती है, जैसे कि कुछ लोग रिपोर्ट करते हैं, कि उन्हें खटी चीज़ों से एसिडिटी होती है, तो खटी चीज़ों से को हम छोड़ेंगे नहीं हम उसको वेट वास में साथ साथ लेके चलेंगे तो आप जब इस पिकल को बनाए तो मुझसे एक पिक्चर जरूर चेयर केजिए चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन प्रेस कर लीजिए जिससे आपको सारे हल्दी है थैंक्यों सुम्राच